पे दीपक जी।
नहीं नहीं, मैंने कह दिया भाई, कह दिया जो।
घोर आपत्ति करता हूं मैं, घोर आपत्ति करता हूं।
ठीक है, आप आपत्ति करिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है।
नमाजवादी भी इंसान ही होते हैं, नमाज पढ़ने वाले भी मानव ही होते हैं, मनुष्य होते हैं।
आपका फोकस सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम।
पहले नेशनल टीवी पर नशे में धुत होकर एंकरिंग, फिर मुसलमानों से नफरत में बिगड़ते बोल, और अब फिर एक बार गोदी मीडिया के एंकर समाजवादी पार्टी को नमाजवादी पार्टी बोल रहे हैं। सोशल मीडिया पर इनकी ये वीडियो खूब वायरल हो रही है, जिसमें खुद को निष्पक्ष पत्रकार बताने वाले ये एंकर कैसे मुसलमानों के नाम पर नफरत फैला रहे हैं। जब देश में एंकर ही, पत्रकार ही धर्म का चोला ओढ़कर सत्ताधारी पार्टी की चाटुकारिता करने लगे तो समझ जाना चाहिए कि इनका स्तर कितना नीचे गिर गया है। पहले पत्रकार सच्चाई दिखाने की कोशिश करते थे, लेकिन आज के पत्रकारों में यह होड़ लगी रहती है कि कौन बीजेपी का सबसे अच्छा प्रवक्ता बनेगा, कौन कितना नीचे गिर सकता है। शायद इन लोगों को आदेश दिया जाता हो कि जितना अपना स्तर नीचे गिराओगे पार्टी उतना ही ज्यादा पैसा देगी। इसी वजह से ये लोग अपनी पूरी कोशिश करते हैं कि कौन कितना नीचे गिर सकता है। दरअसल जी न्यूज के सबसे बड़े एंकर deepak chaurasia की एक वीडियो खूब वायरल हो रही है, जिसमें उनके साथ समाजवादी पार्टी, बीजेपी, कांग्रेस और एलजेपी के प्रवक्ता दिख रहे हैं, जिनके साथ वो डिबेट कर रहे हैं और अचानक वो समाजवादी पार्टी को नमाजवादी पार्टी बोलने लगते हैं, जिसके बाद समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता राजकुमार भाटी बोलते हैं कि आप ये गलत बोल रहे हैं, मैं इस पर घोर आपत्ति जताता हूं। जिस पर deepak chaurasia पत्रकारिता को तार तार करते हुए बोलते हैं कि समाजवादी पार्टी नहीं, नमाजवादी पार्टी, नमाजवादी पार्टी। मैंने कह दिया तो कह दिया, आपको आपत्ति करनी है तो करें, लेकिन मैं बिल्कुल सही कह रहा हूं। ये वही deepak chaurasia हैं जो नशे में धुत होकर एंकरिंग करने लगते हैं, देश को दिखाते हैं कि कैसे इन जैसे पत्रकारों ने मीडिया का मजाक बनाकर रख दिया है। और अब फिर एक बार कैसे ये लोग दिखा रहे हैं कि इनके मन में मुसलमानों के खिलाफ कितनी नफरत है, कितना जहर भरा हुआ है इन लोगों में मुसलमानों के लिए, कि कैसे समाजवादी पार्टी को नमाजवादी पार्टी बोल रहे हैं और इन्हें अपनी बातों पर जरा सा भी पछतावा नहीं है, बल्कि कह रहे हैं मैंने कह दिया तो कह दिया, आपको आपत्ति करनी है तो करें, लेकिन मैं बिल्कुल सही कह रहा हूं। बहुत अफसोस होता है ऐसे लोगों को देखकर। मीडिया का काम लोगों को सरकार की नीतियां बताना है, सरकार लोगों के लिए क्या काम कर रही है वो बताना है, लेकिन ये सब काम छोड़कर ये लोग सिर्फ चैनल्स पर आते हैं मुस्लिम कार्ड खेलने, कैसे हर चीज में मुसलमानों को जोड़ा जाए, कैसे उन्हें बदनाम किया जाए, बस यही काम रह गया है अब इन लोगों के पास, क्योंकि यही काम करने के तो शायद इन्हें पैसे मिलते हों। माना कि 2014 के बाद कुछ खास पत्रकारों ने बीजेपी का दामन थाम लिया था, उसकी तारीफों के पुल बांधते थे, लेकिन जब भी थोड़ी मर्यादा तो थी, लेकिन अब तो जैसे ये लोग सब कुछ भूल गए हैं।
पैसों का खुमार ऐसा चढ़ा है इनके ऊपर कि खुद ही पार्टी का प्रचार करने निकल गए हैं। झंडा पकड़ने में सबसे आगे नजर आते हैं। अब चैनल्स में बीजेपी के प्रवक्ताओं को बुलाने की कोई भी जरूरत नहीं है, क्योंकि एंकर ये काम करने के लिए काफी हैं। भाजपा के एजेंडा कैसे आगे पहुंचाना है ना खूब आता है, कैसे मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलानी है, पूरा प्रोपेगेंडा फैलाना है, मुसलमानों को लेकर डिबेट करनी है, झूठ फैलाना है, जबरदस्ती कैसे किसी घटना को मुस्लिम एंगल देना है, ये सब चीजें अब बाखूबी हमारी मीडिया करने लगी है। सोचिए दोस्तों, क्या हाल हो गया है हमारी मीडिया का कि वो ये भी भूल गई है कि उसका क्या काम है, उसकी क्या जिम्मेदारी, वो सब कुछ भूल गई है। आजकल मीडिया में देश के अहम मुद्दों पर बहस नहीं होती, क्योंकि स्टूडियो में बैठकर मजाक किया जाता है, किसी समुदाय के खिलाफ जहर फैलाया जाता है ताकि अपने ऊपर बैठे रसूखदारों को खुश किया जा सके। लेकिन ये लोग भूल गए हैं कि इनकी जहरीली पत्रकारिता की वजह से कैसे देश को बर्बाद किया जा रहा है, देश का युवा बर्बाद हो रहा है, क्योंकि इन लोगों की वजह से लोगों में आपसी भाईचारा खत्म होकर नफरत बढ़ने लगी है। लेकिन ये लोग पैसों के नशे में इतने चूर हैं कि इन्हें कुछ भी दिखना बंद हो गया है। दिखता है तो बस कि कैसे मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाएं। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है इस मुद्दे पर? अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।